जय हिंद। इस वीडियो में आज एक बार फिर बात होगी lic के बारे में। lic यानी कि life insurance corporation of India. ये वही इंश्योरेंस कंपनी है जो अपने निवेशकों को इन दिनों खून के आंसू रुला रही है। बेसिकली इस कंपनी के निवेशक बीच भंवर में कुछ इस तरीके से फंसे हुए हैं जो ना तो बाहर निकल पा रहे हैं और ना ही उसमें बने रह पा रहे हैं। आसान भाषा में कहें तो इस कंपनी के निवेशक ना तो अपने शेयर को बेच पा रहे हैं क्योंकि काफ़ी भारी भरकम लॉस में हैं, और ना ही एवरेजिंग कर पा रहे हैं क्योंकि यदि शेयर का प्राइस नहीं बढ़ा तो उनको और ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। ऐसे में खासकर वो लोग जो ipo के समय से शेयर लेकर बैठे हुए हैं उनके लिए राहत देने वाली खबर निकलकर सामने आ रही है। बेसिकली lic मैनेजमेंट ने यह तय किया है, हालांकि ये ज़्यादा सही होगा कहना कि गवर्नमेंट ने यह तय किया है, क्योंकि गवर्नमेंट की हिस्सेदारी इस कंपनी में सबसे अधिक है और गवर्नमेंट चाहती है कि बाज़ार में जो अस्थिरता फैली हुई है इसके प्राइस को लगातार नीचे जाने से जो एक प्रकार से निगेटिव माहौल फैला हुआ है उसको दुरुस्त करने के लिए गवर्नमेंट ने lic मैनेजमेंट को यह कहा है कि अब समय आ गया है लोगों को खुश किया जाए। और लोगों को कंपनियां खुश कैसे करती हैं? बोनस देकर, डिविडेंड देकर। तो lic भी अब वही करने जा रही है। हालांकि यह बोनस किस रेशियो में मिलेगा, डिविडेंड कितना मिलेगा, यह भी तय नहीं हुआ, यह बात की बात है। लेकिन इतना तय हुआ है कि lic का जो मैनेजमेंट है पॉलिसी होल्डर्स के कोटा से जो रिजर्व पैसा होता है पॉलिसी होल्डर्स में, बेसिकली वो शेयर्स होल्डर्स के लिए ही रखा जाता है डिविडेंड और बोनस वगैरह देने के लिए, तो उस पॉलिसी होल्डर्स के रिजर्व में से तकरीबन 22 अरब डॉलर की राशि निकासी किया है, यानी कि लगभग 1,80,000 करोड़ रुपए पॉलिसी होल्डर्स कोटा से निकाला गया है शेयर्स होल्डर्स को बांटने के लिए डिविडेंड के रूप में और बोनस के रूप में। अब देखना है दिलचस्प होगा कि बोनस वन इस टू वन के रेशियो में मिलता है, टू इस टू वन के रेशियो में मिलता है या, या वन इस टू टू के रेशियो में मिलता है। वन इस टू टू कहने का मतलब हुआ कि प्रत्येक दो शेयर पर एक शेयर आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, और टू इस टू वन कहने का मतलब हुआ कि प्रत्येक एक शेयर पर दो शेयर आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो ये ज़्यादा बेहतर है। हालांकि किसी भी रेशियो में बोनस मिले, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि बोनस जिस रेशियो में मिलता है शेयर का प्राइस भी उसी रेशियो में कम हो जाता है। देखिए बोनस एक प्रकार से ठीक भी है, एक प्रकार से ठीक नहीं भी है, क्योंकि बोनस के बदले में भले आपको एक्स्ट्रा शेयर मिल जाता है लेकिन आपकी इन्वेस्टमेंट की राशि जो है वो नहीं बढ़ती, इन्वेस्टमेंट आपका जितना है उतना ही रहता है क्योंकि शेयर का प्राइस कम हो जाता है। हाँ, डिविडेंड बढ़िया चीज़ है, डिविडेंड मिलता है तो आपका जो इन्वेस्टमेंट है उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा राशि आपको मिलती है, तो डिविडेंड मिलता है तो ये इस बात समझ में आती है। खैर बोनस भी ठीक है क्योंकि एक्स्ट्रा शेयर आपके पास जो इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट के अलावा एक्स्ट्रा शेयर मिल जाएगा, ये भी ठीक है। खैर बोनस मिले या डिविडेंड मिले, हमें तो बस मिलने से मतलब है, क्योंकि एक उम्मीद जगेगी, एक आस जगेगी कि कुछ बेहतर हो रहा है। और चूंकि ये गवर्नमेंट कंपनी है तो गवर्नमेंट कंपनियां डिविडेंड दिल खोल कर देती हैं, काफ़ी अधिक मात्रा, मतलब एक मोटा पैसा डिविडेंड, डिविडेंड के रूप में देती हैं, तो इससे निवेशकों को फ़ायदा होगा, खासकर बड़े निवेशकों को। जैसे गवर्नमेंट, जो गवर्नमेंट है, भारत सरकार है, इस कंपनी में लगभग 90% के आसपास उनकी हिस्सेदारी है। तो जब डिविडेंड मोटा पैसा के रूप में मिलेगा तो गवर्नमेंट की कमाई भी मोटी होगी, और गवर्नमेंट के साथ साथ जो छोटे मोटे रिटेल निवेशक हैं या बड़े निवेशक भी इस कंपनी में हैं, उनकी भी कमाई मोटी होगी। और बाज़ार के जानकार बताते हैं कि lic यदि दिल खोल कर डिविडेंड देती है और बोनस भी अच्छा खासा देती है, तब इस कंपनी के शेयर प्राइस में उछाल आने की उम्मीद है। बाज़ार के जानकार बताते हैं कि यदि बोनस और डिविडेंड एक साथ मिलते हैं तो तकरीबन इस कंपनी का शेयर हज़ार रुपये के आसपास जा सकता है। अब अलग अलग फार्म हाउस लेकर इसको, इस कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर टारगेट भी देने लगे हैं। तो देख, ये देखते रहिए आगे होने वाला क्या है शेयर प्राइस को लेकर। देखिए, एक बात होता है कि lic जो कंपनी है अभी इसका वैल्यू है, इसका इंट्रिंसिक वैल्यू है, अभी इसमें मजबूती है, फंडामेंटल भी ठीक है। तो एक बात समझना होगा कि यदि आप समय देंगे तो आपका पैसा डूबेगा नहीं, इतना तो आप भरोसा रखिए। हाँ, समय देंगे तो जो लॉस हुआ है वो शायद रिकवर हो जाएगा। नए लोग जो हैं इसमें बाई करना चाहते हैं तो वो अपने जो सलाह मशवरा करते हैं, जो उनके फाइनेंशियल सलाहकार उनसे राय ज़रूर ले लीजिएगा। और जो लोग अभी इस कंपनी में बने हुए हैं, जिनके पास इस कंपनी के शेयर है, वो बेचने की गलती कदापि मत कीजिएगा, क्योंकि अभी आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। कम से कम जब तक बोनस और डिविडेंड नहीं मिल जाता तब तक तो ज़रूर बने रहिए, क्योंकि अभी शेयर प्राइस भले कम हो गया था, पाँच सौ नब्बे रुपये के नीचे भी चला गया था, लेकिन अभी पाँच सौ बानवे तिरानवे रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है। उम्मीद है कंपनी का शेयर प्राइस इसी के रेंज में घूमते रहेगा, साढ़े पाँच सौ से नीचे जाने की उम्मीद नहीं है। तो इसलिए आप धीरज रखिए और समय दीजिए। वैसे भी सरकारी कंपनी है, सरकारी कंपनी में समय दिया जाता है। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ जो आपको लॉसेज हुए हैं वो लॉसेज इस कंपनी के डिविडेंड से पूरे हो जाएंगे। सिर्फ पहले ही डिविडेंड से नहीं, क्योंकि lic सरकारी कंपनी है तो सरकारी कंपनियां साल में दो तीन बार डिविडेंड देती हैं। साल में दो तीन बार डिविडेंड देगी तो आपका लॉस रिकवर होने के चांसेस हैं। इसलिए आप बने रहिए, तब तक बने रहिए जब तक आपका लॉस रिकवर नहीं हो जाए। और नए लोगों के लिए मैंने बता दिया क्या करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मन में कोई भी डाउट है, शंका है, सवाल है, उसको comment में जरूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।